हेलो स्टूडेंट, मैं मोहित तोमर आपका PCM subject learning channel में स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा टॉपिक है वह है तत्वों का तुल्यांकित भार। क्या है? तत्वों का तुल्यांकित भार। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको तत्वों का तुल्यांकित भार निकालना बताऊंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए तथा उसके आगे की बेल आइकन घंटी भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, तत्वों का तुल्यांकित भार निकालने से पहले आपको तत्वों का परमाणु भार पता होना चाहिए। तो दोस्तों, आप सभी तत्वों का परमाणु भार याद मत कीजिए, आप सिर्फ मेन मेन तत्वों का परमाणु भार याद कीजिए। तो वह कौन-कौन से तत्व मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ। तो पहला हमारा सोडियम। क्या है? सोडियम, जिसका परमाणु भार होता है तेईस। दूसरा हाइड्रोजन, जिसका परमाणु भार होता है एक। तीसरा हमारा ऑक्सीजन, जिसका परमाणु भार होता है सोलह। चौथा हमारा सल्फर, जिसका परमाणु भार होता है बत्तीस। पांचवा हमारा पोटेशियम, जिसका परमाणु भार होता है उनतालीस। और सातवां है हमारा नाइट्रोजन, जिसका परमाणु भार होता है चौदह। आठवां हमारा कैल्शियम, जिसका परमाणु भार होता है चालीस। नौवां हमारा क्लोरीन, जिसका परमाणु भार होता है पैंतीस पॉइंट फाइव। और दसवां हमारा फास्फोरस, जिसका परमाणु भार होता है इकतीस। तो दोस्तों, ये वो तत्व हैं जिनका आपको परमाणु भार याद रखने हैं। दोस्तों, यदि आपसे पूछा जाए कि सोडियम तत्व का तुल्यांकित भार ज्ञात कीजिए तो आप कैसे ज्ञात करेंगे? तो आपको लिखना होगा सोडियम का तुल्यांकित भार। तो दोस्तों, तत्वों का तुल्यांकित भार निकालने का एक सूत्र होता है, वो होता है परमाणु भार अपॉन संयोजकता। दोस्तों, सोडियम तत्व का परमाणु भार कितना होता है? तेईस। तो आप तेईस लिख दीजिए। सोडियम की संयोजकता कितनी होती है? तो दोस्तों, सोडियम की संयोजकता होती है प्लस के वन। तो आपके इसके अपॉन में क्या लिखना? वन लिखना है और वन के भाग दे देनी है तेईस में। जब आप वन के भाग तेईस में दोगे तो इसका आ जाएगा आंसर तेईस। तो दोस्तों, सोडियम तत्व का जो तुल्यांकित भार होता है वो होता है तेईस। इसी प्रकार यदि आपसे पूछा जाए कि हाइड्रोजन तत्व का तुल्यांकित भार निकालिए तो आप कैसे निकालेंगे? तो आपको लिखना होगा हाइड्रोजन का तुल्यांकित। तो दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि तत्वों का तुल्यांकित भार निकालने का एक सूत्र होता है, वह होता है परमाणु भार अपॉन संयोजकता।
तो हाइड्रोजन का परमाणु भार कितना होता है? तो हाइड्रोजन का परमाणु भार होता है वन, वन लिख दीजिए। अब आती है संयोजकता। तो हाइड्रोजन की संयोजकता होती है प्लस के वन। कितनी होती है? प्लस के वन। तो आपको क्या करना, अपॉन में इसके वन लिख देना। संयोजकता के स्थान पर आपको क्या करना, वन लिख देना और वन के भाग दे देनी है वन में, तो इसका आंसर आ जाएगा वन। तो दोस्तों हाइड्रोजन का जो तुल्यांकी भार होता है वह होता है वन। इसी प्रकार दोस्तों आपसे पूछ लिया जाए कि ऑक्सीजन का तुल्यांकी भार निकालिए, तो आप ऑक्सीजन का तुल्यांकी भार कैसे निकालेंगे? तो आपको लिखना होगा ऑक्सीजन का तुल्यांकिक भार बराबर, दोस्तों मैंने आपको बताया तत्वों का तुल्यांकी भार निकालने का एक सूत्र है, परमाणु भार अपॉन संयोजकता। तो आपको ऑक्सीजन का परमाणु भार देखना होगा। तो ऑक्सीजन का परमाणु भार आपको पता सोलह है, तो आप सोलह लिख लीजिए। अब आती है ऑक्सीजन की संयोजकता। तो दोस्तों ऑक्सीजन की जो संयोजकता होती है वो होती है माइनस टू। तो दोस्तों जो ऑक्सीजन की संयोजकता होती है वो होती है माइनस के टू। कितनी? माइनस के टू। तो आपको क्या करना, संयोजकता के स्थान पर आपको टू लिख देना और दो की भाग दे देनी है सोलह में। तो आप जब दो की भाग देंगे सोलह में तो इसका आ जाएगा आठ। तो दोस्तों ऑक्सीजन का जो तुल्यांकी भार होता है वह होता है आठ। कितना होता है? आठ। इसी प्रकार दोस्तों आपसे पूछ लिया जाए कि सल्फर का तुल्यांकी भार निकालिए, तो आप कैसे निकालेंगे? तो आपको लिखना होगा सल्फर का तुल्यांकिक भार बराबर, दोस्तों मैंने आपको बताया कि तत्वों का तुल्यांकी भार निकालने का एक सूत्र है, वह है परमाणु भार अपॉन संयोजकता। तो आपको पहले देखना होगा कि सल्फर का परमाणु भार कितना होता है। तो दोस्तों मैंने आपको बताया सल्फर का परमाणु भार बत्तीस होता है, तो आप बत्तीस लिखिए। दोस्तों अब आती है कि सल्फर की संयोजकता कितनी होती है। तो सल्फर की संयोजकता होती है दो। कितनी होती है? दो। तो आप क्या करना है, अपॉन में दो लिख देना और दो की भाग दे देनी है बत्तीस में। तो आप जब दो की भाग बत्तीस में देंगे तो इसका आ जाएगा सोलह। कितना आ जाएगा? सोलह। तो सल्फर का जो तुल्यांकिक भार होता है वह होता है सोलह। कितना होता है? सोलह। दोस्तों इसी प्रकार आपसे पूछ लिया जाए कि पोटेशियम का तुल्यांकिक भार निकालिए, तो आप कैसे निकालेंगे? दोस्तों आप लिखेंगे के का तुल्यांकिक भार बराबर, तो दोस्तों मैंने आपको बताया कि, कि तत्वों का तुल्यांकी भार निकालने का एक सूत्र है, वह होता है परमाणु भार अपॉन संयोजकता। तो आपको पहले देखना होगा कि पोटेशियम का परमाणु भार कितना होता है। दोस्तों पोटेशियम का परमाणु भार होता है उनतालीस, कितना होता है? उनतालीस। तो दोस्तों मैं लिख देता हूँ परमाणु भार के स्थान पर उनतालीस अपॉन, अब देखिए कि पोटेशियम की संयोजकता कितनी होती है। तो पोटेशियम की संयोजकता होती है वन, कितनी होती है? वन। तो आप क्या करना, अपॉन में वन लिख देना और वन की भाग दे देनी है उनतालीस में, तो इसका आ जाएगा उनतालीस आंसर। तो दोस्तों पोटेशियम का जो तुल्यांकी भार होता है वह उनतालीस होता है। कितना होता है? उनतालीस होता है। इसी प्रकार आपसे पूछ लिया जाए कि नाइट्रोजन का तुल्यांकी भार निकालिए, तो आप कैसे निकालेंगे? तो आपको लिखना होगा नाइट्रोजन का तुल्यांकी भार बराबर, दोस्तों आप तत्वों का तुल्यांकी भार निकालने का सूत्र जानते ही हैं, परमाणु भार अपॉन अपॉन संयोजकता। दोस्तों आपको देखना होगा कि नाइट्रोजन का परमाणु भार कितना होता है। तो दोस्तों नाइट्रोजन का परमाणु भार होता है चौदह, कितना होता है? चौदह। तो मैं परमाणु भार के स्थान पर चौदह लिख देता हूँ। अब आती है कि नाइट्रोजन की संयोजकता कितनी होती है। तो नाइट्रोजन की संयोजकता होती है तीन, कितनी होती है? तीन। तो हम क्या करेंगे, संयोजकता के स्थान पर तीन लिख देंगे और तीन की भाग दे देंगे चौदह में। जब हम तीन के भाग देंगे चौदह में तो इसका आंसर आ जाएगा four point six six seven. तो दोस्तों नाइट्रोजन का जो तुल्यांकी भार होता है वो होता है four point six six seven. दोस्तों इसी प्रकार यदि आपसे पूछ लिया जाए कि क्लोरीन का तुल्यांकी भार ज्ञात कीजिए, तो आप कैसे ज्ञात करेंगे? तो आपको लिखना होगा सी एल का तुल्यांकिक भार बराबर, तो मैंने आपको बताया तुल्यांकी भार निकालने का एक सूत्र है परमाणु भार अपॉन संयोजकता। तो दोस्तों आपको क्लोरीन का परमाणु भार देखना होगा कितना होता है। तो दोस्तों क्लोरीन का जो परमाणु भार होता है वो होता है पैंतीस पॉइंट फाइव, कितना होता है? पैंतीस पॉइंट फाइव। तो आपको क्या करना, परमाणु भार के स्थान पर पैंतीस पॉइंट फाइव लिखना।
दोस्तों मैं परमाणु भार के स्थान पर मैं पैंतीस पॉइंट फाइव लिख देता हूँ। और अब आती है संयोजकता। तो आपको देखनी होगी कि Cl की संयोजकता कितनी होती है। तो Cl की संयोजकता होती है वन। कितनी होती है? वन। तो मैं क्या करूँगा, संयोजकता के स्थान पर वन लिख दूंगा और वन की भाग दे दूंगा पैंतीस पॉइंट फाइव में। जब वन की भाग जब मैं पैंतीस पॉइंट फाइव में दूंगा तो इसका आंसर आ जाएगा पैंतीस पॉइंट फाइव। दोस्तों क्लोरीन का जो तुल्यांकित भार होता है वो होता है पैंतीस पॉइंट फाइव। कितना होता है? पैंतीस पॉइंट फाइव। इसी प्रकार आपसे पूछ लिया जाए कि कैल्शियम का तुल्यांकित भार ज्ञात कीजिए, तो आप कैसे ज्ञात करेंगे? तो आपको लिखना होगा सी सी ए का तुल्यांकित भार। तो मैंने आपको बताया कि तुल्यांकित भार निकालने का एक सूत्र होता है, वो होता है परमाणु भार अपॉन संयोजकता। तो दोस्तों आपको कैल्शियम का परमाणु भार देखना होगा कितना होता है। तो दोस्तों कैल्शियम का जो परमाणु भार होता है वो होता है चालीस। कितना होता है? चालीस। तो मैं परमाणु भार के स्थान पर चालीस लिख दूंगा। तो दोस्तों मैं परमाणु भार के स्थान पर कितना लिखूंगा? चालीस। अब आती है संयोजकता। अब देखेंगे कि कैल्शियम की संयोजकता कितनी होती है। कैल्शियम की संयोजकता होती है दो। कितनी होती है? दो। तो आप संयोजकता के स्थान पर दो लिख दीजिए और दो की भाग दे दीजिए चालीस में। तो जब दो की भाग चालीस में देंगे तो आ जाएगा बीस। तो, तो दोस्तों कैल्शियम का जो तुल्यांकित भार होता है होता है बीस। कितना होता है? बीस। इसी प्रकार यदि आपसे पूछ लिया जाए कि फास्फोरस का तुल्यांकित भार ज्ञात कीजिए तो आप कैसे ज्ञात करेंगे? तो आप लिखेंगे फास्फोरस का तुल्यांकित भार। तो मैंने आपको बताया कि तुल्यांकित भार निकालने का एक सूत्र है परमाणु भार अपॉन संयोजकता। तो दोस्तों आपको देखना होगा कि फास्फोरस का परमाणु भार कितना होता है। तो दोस्तों तो फास्फोरस का जो परमाणु भार होता है वो होता है इकतीस। कितना होता है? इकतीस। तो दोस्तों मैं परमाणु भार के स्थान पर इकतीस लिख देता हूँ। अब आती है संयोजकता कि फास्फोरस की संयोजकता कितनी होती है। तो फास्फोरस की संयोजकता होती है तीन। कितनी होती है? तीन। तो आप संयोजकता के स्थान पर तीन लिख दीजिए और तीन की भाग दे दीजिए इकतीस में। तो दोस्तों इसका आंसर आ जाएगा दस पॉइंट तीन तीन। कितना आ जाएगा? दस पॉइंट तीन तीन। तो फास्फोरस का जो तुल्यांकित भार होता है वो दस पॉइंट तीन तीन होता है। दोस्तों यदि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो लाइक सब्सक्राइब करें तथा कोई परेशानी हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।